हेलो फ्रेंड्स, एक और नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग क्लास फाइव के लेसन फिफ्टीन the miser को देखते हैं। माइजर माने क्या होता है? कंजूस। तो यहाँ पे ये एक कंजूस की कहानी है। तो वंस एक बार there was a very rich man, एक बार एक बहुत अमीर आदमी था। रिच मैन मतलब अमीर आदमी, लेकिन ही वाज अ माइजर, वह एक कंजूस था, मतलब वह कंजूस था। He ate very cheap food. Cheap food माने क्या होता है? सस्ता भोजन। तो वह बहुत सस्ता भोजन खाता था, सस्ता भोजन करता था। स्पेंड माने खर्च करना और स्पेंड ये उसका सेकंड फॉर्म है। तो वह खर्च करता था वेरी लिटल मनी, बहुत कम धन, बहुत कम पैसे वो खर्च करता था। और करता क्या था वो? ही लेंट, लेंड, लेंड माने होता है उधार देना, और लेंट, लेंड का लेंट ये क्या है? पास्ट टेंस है। तो ही लेंट, वह उधार देता था, मनी धन, वह पैसे उधार देता था to small shopkeepers. Small मतलब छोटे, छोटे छोटे दुकानदारों को वो पैसे उधार देता था। एट हाई इंटरेस्ट मतलब ऊंचे ब्याज पर, मतलब ज़्यादा ब्याज पर वो छोटे छोटे दुकानदारों को पैसे उधार देता था। इन दिस वे, इस तरह से ही earned a lot of money, इस तरह से वह कमाता था अ लॉट ऑफ मनी, बहुत सारा धन। तो इस तरह से वह बहुत सारा धन कमाता था। एवरी मॉर्निंग, प्रत्येक सुबह ही वेंट आउट, वह बाहर जाता था टू सी, देखने के लिए द शॉपकीपर्स, दुकानदारों को देखने के लिए वह प्रत्येक सुबह बाहर जाता था। And came home at mid day, और वो घर कितने टाइम आता था? मिड डे। मिड डे मतलब दोपहर को। The miser had a watchman, तो कंजूस का एक चौकीदार था। To look after, look after माने देखभाल करने के लिए, his house, उसके मकान को। तो कंजूस ने क्या रखा था? एक चौकीदार वो रखा था अपने मकान की देखभाल करने के लिए। द वॉचमैन लिव्ड, चौकीदार रहता था इन अ हट, एक झोपड़ी में, नियर द गेट, तो गेट के पास एक झोपड़ी में चौकीदार रहता था। ही लाइक्ड फिश, उसे मछलियाँ पसंद थी।
And his wife cooked it, और उसकी पत्नी इसे पकाती थी, फॉर हिम उसके लिए, एवरी डे प्रत्येक दिन। तो चौकीदार को मछली पसंद थी और उसकी पत्नी इसे पकाती थी उसके लिए प्रत्येक दिन। The watchman told his wife, चौकीदार ने अपनी पत्नी से कहा, cook the fish before mid day. Cook the fish, मछली को पका देना, बिफोर मिड डे दोपहर के पहले। तो दोपहर के पहले मछली को पका देना। और master will be out then, तो हमारे जो मालिक हैं वो बाहर होंगे। देन माने तब, मतलब, मतलब दोपहर के पहले तक हमारे मालिक क्या रहेंगे, बाहर रहेंगे। तो दोपहर के पहले तक क्या करना, तुम मछली को पका देना। He doesn't eat meat और फिश, वो जो है मांस या मछली नहीं खाते हैं। मीट माने मांस। And he will not like the smell of fish, और वो जो है मछली की गंध को पसंद नहीं करेंगे। आगे देखते हैं कहानी में। लेकिन होता क्या है, एक दिन, one day the master came home early. Early माने जल्दी। तो एक दिन मालिक घर जल्दी आ गए। He walked past, he walked past the watchman's hut. He walked past चल करके गुजरना। तो वो जो है चौकीदार की झोपड़ी से चल करके गुजरे। And caught the smell of fish, और उनको जो है मछली की गंध आई। It was a nice smell, यह एक अच्छी गंध थी। And he liked it very much, और उन्होंने इसे बहुत पसंद किया। उस मतलब वो जो गंध आ रही थी मछली की, तो वो उनको अच्छी लग रही थी। आगे देखते हैं। दैट आफ्टरनून, उस दोपहर को, ही कॉल्ड, उसने बुलाया, द वॉचमैन, चौकीदार को, एंड आस्क्ड हिम, और उससे पूछा, what were you cooking today, तुम आज क्या पका रहे थे। The watchman said quickly, quickly माने तेजी से, चौकीदार ने तेजी से कहा, I won't do it again, again माने फिर से, तो I won't do it again, मैं फिर से ये नहीं करूँगा सर, महोदय, प्लीज़ एक्सक्यूज मी, कृपया मुझे माफ़ कर दो। The miser सेड, कंजूस ने कहा, don't be afraid, don't be afraid मतलब डरो नहीं, अफ्रेड माने डरना, डोंट बी अफ्रेड डरो नहीं, I am not angry, angry माने गुस्सा, मैं गुस्सा नहीं हूँ।
What was your wife cooking, तुम्हारी पत्नी क्या पका रही थी? प्लीज टेल मी, कृपया मुझे बताओ। द वॉचमैन सेड, चौकीदार ने कहा, वी वर कुकिंग फिश, हम मछली पका रहे थे। The miser सेड, कंजूस ने कहा, please cook it every day, कृपया इसे प्रत्येक दिन पकाओ। I like the smell very much, मुझे इसकी गंध बहुत पसंद है। आगे देखते हैं। The watchman and his wife thought, चौकीदार और उसकी पत्नी ने सोचा, और मास्टर इज मैड, हमारा मालिक पागल है। But they cooked fish every day, लेकिन वे प्रत्येक दिन मछली पकाते थे। आफ्टर अ मंथ, एक महीने के बाद, वन इवनिंग, एक शाम को, the watchman and his wife came to see their master, तो एक शाम को चौकीदार और उसकी पत्नी केम आए टू सी देयर मास्टर, अपने मालिक से मिलने के लिए। अब यहाँ पे जा कर के चौकीदार ने कहा, sir you like the smell of fish, कि महोदय आपको मछली की गंध पसंद है। The watchman said to his master, so इसलिए we cook it every day, इसलिए हम इसे प्रत्येक दिन पकाते हैं। बट परंतु the fish is not cheap, लेकिन मछली सस्ता नहीं है। इट इज़ वेरी कॉस्टली, यह बहुत महंगा है। It cost us a lot of money, तो इससे हमारा बहुत सारा धन खर्च हो जाता है। I earn only thirty rupees a month,
एक महीने में मैं सिर्फ तीस रुपये कमाता हूँ।
so please give us money for the fish, इसलिए प्लीज़ गिव अस, कृपया हमें दे दीजिए, मनी धन, फॉर द फिश, इसलिए कृपया हमें मछली के लिए पैसे दे दीजिए। अब यहाँ पे क्योंकि वो तो कंजूस था, अब यहाँ पे the miser thought for a while, for a while मतलब थोड़ी देर के लिए, तो कंजूस ने थोड़ी देर के लिए सोचा। देन ही सेड, फिर देन माने फिर, ही सेड उसने कहा, ओह ऑल राइट, ठीक है, वेट here, यहाँ प्रतीक्षा करो। He went into his room, वह अपने कमरे में गया। वेंट माने गया, इनटू his room, into माने में, his room अपने कमरे, तो वह अपने कमरे में गया। एंड शट और बंद कर दिया द डोर बिहाइंड हिम अपने पीछे। तो वह अपने कमरे में गया और अपने पीछे दरवाजे को बंद कर दिया। He took out, took out बाहर निकाला, some silver coins from a bag, तो एक बैग से वह कुछ चांदी के सिक्के निकाला। He dropped them one by one on the floor, उसने उनको गिराया one by one, one by one क्या होता है, एक एक करके, on the floor, on the floor मतलब फर्श पर। तो उसने फर्श पर एक एक करके उनको गिराया, मतलब चांदी के सिक्कों को गिराया। The watchman and his wife, तो चौकीदार और उसकी पत्नी हर्ड, तो चौकीदार और उसकी पत्नी ने सुना द टिंकल, टिंकल माने क्या होता है, खनखनाहट, ऑफ द कॉइन्स, सिक्कों की खनखनाहट को चौकीदार और उसकी पत्नी ने सुना। एंड वर वेरी हैप्पी, और बहुत खुश थे। दे सेड, उन्होंने कहा, he is going to give us all that money, he is going to give us, वह हमें देने जा रहे हैं ऑल दैट मनी, उन सभी धन को। तो जितने भी चांदी के सिक्के जो कंजूस वो एक एक करके गिरा रहा होता है, तो इन लोग ये सोच के खुश होते हैं कि वो सारे पैसों को, सारे धन को वो हमें देने जा रहे हैं करके। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, देयर मास्टर केम आउट, उनके मालिक बाहर आए। And sat down on a chair, sat down बैठ गए, ऑन अ चेयर एक कुर्सी पर। ही देन आस्क्ड, फिर उसने पूछा, आस्क माने पूछना, आस्क्ड पूछा, द वॉचमैन चौकीदार को, एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी को, did you hear the tinkle of the coins, क्या तुमने सुना द टिंकल खनखनाहट को, ऑफ द कॉइन्स सिक्कों, सिक्कों की, तो क्या तुमने सिक्कों की खनखनाहट को सुना? हाँ सर, वी डिड, मतलब हाँ हमने सिक्कों की खनखनाहट को सुना। तो यहाँ पे फिर कंजूस ने पूछा, डिड यू एंजॉय इट, तो क्या तुमने इसका आनंद लिया? आस्क्ड द माइजर, कंजूस ने पूछा। यस सर, कि हाँ सर, हाँ सर।
Said the watchman and his wife. Watchman और उसकी पत्नी ने कहा। The miser then said, फिर कंजूस ने कहा, ऑल राइट, ठीक है। I enjoyed the smell of your fish, मैंने तुम्हारे मछली की गंध को एंजॉय किया, तुम्हारे मछली की गंध को, गंध का आनंद लिया। And you enjoyed the sound of my coins, और तुमने मेरे सिक्कों की आवाज़ को एंजॉय किया, आवाज़ का मज़ा लिया। I don't ask for your fish, मैं तुम्हारे मछली को नहीं माँगता। So you don't ask me for money, इसलिए तुम मेरे पैसे को मत मांगो। Now go away, अब तुम जाओ। तो इस तरह से ये थी छोटी सी कहानी एक कंजूस की। तो कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।